Hello दोस्तों, मैं हूं आपका फ्रेंड NAGENDRA KUMAR VERMA। स्वागत है आपके अपने YouTube channel all general tips by DK में। दोस्तों ये Havells का induction है, INSTA COOK RT model. इसमें सप्लाई नहीं आ रही है। हम इसको प्लगिंग करके आपको दिखा देते हैं। दोस्तों हमने induction पर बहुत सारे वीडियो बनाए हैं, आप चाहें तो जाके हमारे प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। देख रहे हैं इसमें सप्लाई नहीं आया है, हमने प्लग लगाया है। इसके पीछे इसका मॉडल और कितना वाट लेता है ये भी देख लीजिए। ये जो आइटम है इंस्टा कुक का है, उसके बाद से इसका मॉडल नंबर है insta cook RT। Power input इसका जो है 230 वोल्ट AC है, सिंगल फेज पे वर्क करता है। AC frequency है 50 हर्ट्ज, ये 1400 वाट लेता है। तो चलिए हम इसको ओपन करके देख लेते हैं इसमें क्या दिक्कत है। दोस्तों इसके दो स्क्रू इस रबड़ के बीच में होते हैं। इस स्टैंड को निकाल लीजिए, रबड़ का स्टैंड होता है। उसके बाद से इसमें से स्क्रू खोल लीजिए। चलिए हम आगे आपको बताएंगे कि इसमें क्या दिक्कत है। दोस्तों इसका कीबोर्ड पैनल कुछ अलग ही दिया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। लगभग सारे induction में पैनल यहाँ पर दिया होता है, लेकिन इसमें अलग दिया हुआ है। चलिए हम इसको खोल कर देख लेते हैं इसमें सप्लाई क्यों नहीं आ रही है। पहले आपको इस कॉइल के तीनों स्क्रू खोल लेने हैं। खोलने के बाद इस सेंसर के प्लग को बाहर निकाल लीजिए। उसके बाद से इसके एक वायर को आप खोल लीजिए। दोस्तों इसको कोई किसी ने रिपेयर किया है और रिपेयर में फ्यूज़ निकाल दिया है, जो कार्टेराइज फ्यूज आता है, और सिंपल सा एक वायर लगा हुआ है जो यहाँ पे जल गया है। हो सकता है कि हमारा ये IGBT उड़ा हुआ हो, तो इसको चेक करने के लिए हमें कॉयल का एक पॉइंट खोलना होता है, जो हमने यहाँ पर खोल लिया है। अब आप इस IGBT को टेस्ट कर लीजिए कंटिन्यूटी टेस्टर से या मल्टीमीटर से। अब इसको आप यहाँ पर टेस्ट करेंगे तो ये बिल्कुल सही सही बताएगा, नहीं तो अगर कॉयल का एक वायर टाइट रहता है और दूसरा वायर भी, तो ये शॉर्ट बताता है। लेकिन अभी आप देख सकते हैं ये दोनों पिन पे जल रहा है, जो कि नहीं जलना चाहिए। ये हमारा IGBT short है। इसमें हम IGBT भी चेंज करेंगे और इसके बाद से ये फ्यूज भी चेंज करेंगे। इस फ्यूज को और इस IGBT को चेंज करते हुए आपको हम आगे दिखाएंगे। इस IGBT को निकालने के लिए आपको पंप की मदद लेनी होगी या फिर किसी भी तरह से इसको निकाल लीजिए। हम सोल्डरिंग पंप का यूज करते हैं। अब हल्का ऊपर उठा लो। फिर सोल्डरिंग पंप से आराम से ये निकल जाता है। पहले आपको स्क्रू नहीं खोलना है, पहले आप चाहें तो इसको रिसोल्ड कर लीजिए, उसके बाद से आप निकालते रहिए आराम से। अब इसके सारे पिन्स को सीधा कर लीजिए और पीछे की तरफ खींच देंगे तो ये निकल जाएगा।
ऊपर देखिए बिल्कुल आराम से निकल गया है। अब इसको हम आपको चेक करके दिखा देते हैं कि ये सही है या नहीं, क्योंकि अंदर अगर लगा हुआ था तो आपको शक होगा कि कॉयल की वजह से ये शॉर्टिंग बता रहा हो, इसीलिए मैंने कॉयल का पॉइंट भी खोल दिया था। लेकिन मैं अभी इसको चेक करके आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों हमारे इस IGBT में पहला गेट है, दूसरा कलेक्टर है और तीसरा एमीटर है, और ये नए वाले IGBT में भी सेम है। तो पहले आप गेट पर एक पिन रखिए, उसके बाद से आपको दिखाई नहीं दे रहा, थोड़ा सा आगे कर देते हैं। पहले आप गेट पे पिन रखिए, उसके बाद से कलेक्टर पे देखिए ये फुल ग्लो हो रहा है, आपको दिखाई दे रहा होगा। उसके बाद किस साइड में रखिए, इस पर भी ग्लो हो रहा है, ठीक है। ये ख़राब है, आप इस पर देख लीजिए। पहले हमने गेट पर पिन रखा, उसके बाद से कलेक्टर पे ये नहीं जल रहा है, उसके बाद से एमीटर पे भी नहीं जल रहा है। अब इसको कलेक्टर पे रख के देखेंगे तो ये जलेगा, पीछे नहीं जलेगा। ये वाला सही है, ठीक है, और वो वाला ख़राब हो चुका है। दोस्तों जैसे कि मैंने आपको हर वीडियो में बताया है कि आपको हीट सिंक लगाना ज़रूरी है, नहीं तो IGBT गर्म होकर उड़ जाता है। अगर आप हीट सिंक पेस्ट का यूज़ नहीं करेंगे तो बहुत ही कम समय में इसका उड़ जाने का चांस रहता है, तो इसीलिए हीट सिंक का ज़रूर यूज करें। अभी चलिए इस IGBT को हम लगाते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था, पहला पिन गेट होता है, दूसरा कलेक्टर और तीसरा एमीटर। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं गेट, कलेक्टर, एमीटर। इसको ऐसे लगा करके और इसको ऐसे मोड़ना है। देखिए आप यहाँ पे अगर इसको अच्छी तरह से नहीं मोड़ पाएंगे तो ये अगर तीनों लेग्स इसमें चिपकेंगे तो तुरंत IGBT नहीं उड़ेगा, आपका जो और PCB में फ्यूज लगा होगा वो उड़ेगा, नहीं तो और भी कुछ भी ख़राब हो सकता है। तो इसको इस तरह से मोड़ना है कि वो उसके संपर्क में ना आए। तो इसको पहले थोड़ा सा आप बैंड कर लीजिए, इसको थोड़ा सा बैंड कर लीजिए तीनों पैर, उसके बाद से वहाँ पर लगाइए। अभी ये लग गया है। अब यहाँ पे आराम से आपका स्क्रू टाइट हो जाएगा, उसी वजह से पीछे से आप सोल्डरिंग कर लीजिए इसको। दोस्तों आपको इसका सोल्डरिंग जो है बहुत ही मजबूत करना है, क्योंकि जब बर्तन गर्म होता है तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा लोड पड़ता है, तो आपको इसका ध्यान रखना है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। और मेरे चैनल पे बहुत सारी तरीके की वीडियो आपको मिल जाएंगी, एक्सपेरिमेंटल, उसके बाद से आपको प्लम्बर से रिलेटेड भी मिल जाएगा, इलेक्ट्रिकल वायरिंग से रिलेटेड, वाइंडिंग से रिलेटेड, induction से रिलेटेड, वॉशिंग मशीन से रिलेटेड। आप जाके हमारे चैनल पे आप देख सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन में हमने अपना फेसबुक लिंक और इंस्टाग्राम लिंक दिया है, आप जाके वहाँ से मुझे फॉलो करना चाहें तो फॉलो भी कर सकते हैं। अब ये हो गया है, अब हम आगे फ्यूज़ लगाएंगे। तो जो induction का फ्यूज़ होता है वो कुछ इस तरीके का आता है। आपके इन दोनों लेग्स को किसी स्लाइडर नाइफ के मदद से या चाकू के मदद से इसको ऐसे थोड़ा साफ़ कर लीजिए, क्योंकि इसके साथ सोल्डरिंग बहुत ही मजबूत होता है। तो इसको क्लीन करके उसके बाद से फ्यूज लगाएंगे और उसके बाद से ऑन करके आपको दिखाएंगे कि इसमें अभी ये सही हुआ या नहीं। फ्यूज के इन दोनों लेगों को ऐसे मोड़ करके और इसमें अंदर डालना है। डालने के बाद इसको अलग से इसको यहाँ पे इसको ये फ्लक्स लगा लेना है। ये लिक्विड फ्लक्स है, ये बहुत ही बढ़िया काम करता है, बहुत ही अच्छा जॉइंट मारता है। इसको भी बढ़िया से आपको फ्यूज को भी सोल्डरिंग कर लेना है। यहाँ भी बहुत ज़्यादा लोड होता है, सबसे ज़्यादा लोड यहीं पे होता है, तो स्पार्किंग बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। स्पार्किंग हो तो हमारा IGBT भी उड़ सकता है। चलिए इसको सोल्डरिंग करने के बाद इसके दोनों लेग को, एक्स्ट्रा लेग को काट लेना है ऐसे। अब इसका हम कॉयल का दोनों वायर टाइट कर लेंगे। दोस्तों अब दोनों कॉयल के पिंस जहाँ पे टाइट थे वहीं पे टाइट कर देना है। उसके बाद से इस कॉयल को ठीक से बैठा करके और इसके बेस पे टाइट कर देना है। ये दोनों स्क्रू बहुत ही ज़्यादा टाइट होने चाहिए। यहाँ पर भी लोड होता है तो स्पार्किंग नहीं होना चाहिए यहाँ पर भी। इसके बाद से ये जो टेम्परेचर का पिन है, टेम्परेचर सेंसर्स का, उस पिन को यहाँ पे लगा देना है। और आप जो ये फ़ैन देख रहे हैं, ये कूलिंग फ़ैन यहाँ पे, इसका कनेक्शन ना भूलें, ये चलना चाहिए, नहीं चलेगा तो IGBT उड़ सकता है आपका, तो इसका भी आप ध्यान रखें। उसके बाद से इन तीनों स्क्रू को यहाँ पे लगा के इसको टाइट कर दीजिए। उसके बाद से हम ऊपर का पैनल टाइट करेंगे और तब जाके आपको दिखाएंगे हम कि ये सही काम कर रहा है या नहीं। दोस्तों अभी हमें इसको पूरा टाइट नहीं करना है, इसको ऐसे ऊपर रख के और सप्लाई से लगा कर चेक करना है हमें कि ये सही हुआ या नहीं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सप्लाई आ चुका है, अभी ये ऑन भी हो चुका है। अब इस पर हम बर्तन रखेंगे, ये गर्म होने लगा है। अभी हम इस पर पानी डाल के आपको दिखाएंगे। अभी ये गर्म हो रहा है। अभी हमने इन्वर्टर पे इसे गर्म किया है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने हल्का पानी इस पर डाला है, क्योंकि इन्वर्टर से सप्लाई ऑफ हो जा रही है, हमारा इन्वर्टर ओवरलोड करके बंद हो जा रहा है। आपने यहाँ पर देखा कि ये गर्म हो रहा है, इसमें से धुआं निकल रहा था।
देखिए ये फिर से चालू हो गया है। बार बार इन्वर्टर ओवरलोड लिख के बंद हो जा रहा है। ये देखिए यहाँ से धुआं निकल रहा है। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks.